Abhimanyu की चली जाएगी याददाश्त और उसे याद रहेगी सिर्फ और सिर्फ Akshara.
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में आप देखेंगे कि अभिमन्यु हॉस्पिटल पहुंच चुका है। यहाँ हॉस्पिटल में उसका ट्रीटमेंट चल रहा है और डॉक्टर बहुत परेशान है क्योंकि उसकी पल्स रेट काफ़ी गिर रही है। ऐसे में यहाँ उसकी माँ और पूरा परिवार सब लोग बहुत परेशान हैं। और आपको ये भी पता है कि मंजरी ने अपने बेटे के इस एक्सीडेंट का, इस हालत का जिम्मेदार किसी और को नहीं, Akshara को ठहराया है। यहाँ आप देखेंगे रात में अबीर जो है वो अभिमन्यु से मिलने के लिए अकेले ही हॉस्पिटल के लिए निकल पड़ता है, जिसको लेकर Akshara और अभिनव बहुत परेशान हो जाते हैं। खैर अबीर यहाँ हॉस्पिटल पहुँच जाता है और वो अभिमन्यु को शिव जी की भभूति लगाता है उसके हाथ पे, उसके सर पे, और धीरे-धीरे उसकी तबीयत ठीक होने लगती है। आप देखेंगे यहाँ मंजरी यानी जो अभिमन्यु की माँ है वो बहुत खुश हो जाती हैं, वो अबीर को गले लगा लेती हैं, सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं और Akshara भी यहाँ पहुँच जाती है क्योंकि वो अबीर के लिए यहाँ आई है। अबीर बिना बताए घर से हॉस्पिटल आ गया था। खैर हम आपको बता दें, करीबी सूत्रों से ये खबर मिली है कि आने वाला ट्रैक कुछ ऐसा हो सकता है कि, कि अभिमन्यु की याददाश्त चली जाएगी और उसे सिर्फ और सिर्फ ये याद रहेगी कि Akshara उसकी पत्नी है और कुछ भी उसे याद नहीं रहेगा। यहाँ जब अभिमन्यु को होश आएगा और वो देखेगा अभिनव को Akshara के साथ तो उसे बहुत बुरा लगेगा और वहाँ वो यहाँ अभिनव को कहेगा कि आप हम दोनों के बीच में आ रहे हैं। जी हाँ, आने वाला ट्विस्ट कुछ ऐसा हो सकता है। खैर इस शो से जुड़े सारे ट्विस्ट, सारे अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।